उत्तर प्रदेश में लॉकडाउन के साथ धारा 144 भी लागू है और साथ ही कई जिलों में हाई अलर्ट भी लगा हुआ है, जिसकी वजह से लोग अपने घरों में कैद हैं। एक तरफ जहां आम लोगों को इतनी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, तो वहीं कुछ ऐसे लोग भी हैं जो इस वक्त में भी अपनी गलत हरकतों से बाज नहीं आ रहे। हाल ही में ताज़ा मामला सामने आया है Sambhal से, जहां दो युवक श्रम अधिकारी बनकर अवैध वसूली करने पहुंच गए, जिसके बाद गांव वालों को दोनों युवकों पर शक हुआ और गांव वालों ने दोनों को पकड़कर तुरंत पुलिस को सूचना दी। तब पुलिस मौके पर पहुंची और पुलिस ने दोनों को हिरासत में लेकर दोनों के खिलाफ मामला दर्ज कर दिया है और आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है। Sambhal से न्यूज के लिए दानिश की रिपोर्ट।